Hello everyone, welcome back to channel. कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो कल हमने कवर किया था भारत में वर्तमान में कौन क्या है, तो उसमें थे हमारे 39 MCQ जो कि वन लाइनर थे। आज है डे 26, जिसमें कि उत्तराखंड MCQ series का वन लाइनर है, जो कि है इस सीरीज़ का पार्ट 3, और आज है डे 26। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला MCQ है, बद्रीनाथ के पास स्थित फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो वो की गई थी आपके वर्ष 1981 में। 1981 में हुई थी फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के देहरादून जिले में स्थित फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून नामक कॉलेज की स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 1978 में हुई थी। किसकी? फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून, जो कि देहरादून में स्थित है। अगला है, उत्तराखंड राज्य के किस स्थान पर दक्षेश्वर महादेव का प्रसिद्ध मंदिर है? तो वो है आपका हरिद्वार में। कहाँ पे? जो कि कनखल में स्थित है। उत्तराखंड राज्य में, जो कि हरिद्वार जिले में कनखल नामक स्थान पे है आपका दक्षेश्वर महादेव मंदिर स्थित है। अगला है, उत्तराखंड राज्य के हरिद्वार जिले में स्थित पशुपतिनाथ महादेव मंदिर की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी बाबा श्रवणनाथ ने। बाबा श्रवणनाथ ने क्या किया था? पशुपतिनाथ मंदिर की स्थापना। अगला है, उत्तराखंड राज्य में स्थित प्रसिद्ध गंगा मंदिर किस नगर में स्थित है? तो हरिद्वार में है आपका गंगा मंदिर, हरिद्वार जिले में स्थित है। उत्तराखंड राज्य में स्थित बद्रीनाथ मंदिर की स्थापना किस महान संत ने की थी? तो आदिगुरु शंकराचार्य ने बद्रीनाथ की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य के गढ़वाली क्षेत्र का प्रसिद्ध गायन नृत्य कौन सा है? तो झुमेलो गायन नृत्य है आपका सही आंसर। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी, देहरादून व टिहरी गढ़वाल जिलों में कौन सी जनजाति निवास करती है? तो जौनसारी जो जनजाति है वो निवास करती है आपकी उत्तरकाशी, देहरादून और टिहरी गढ़वाल में। अगला है, उत्तराखंड राज्य के किस जनजाति में बहुपति प्रथा का प्रचलन है? तो जौनसारी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य में निवास करने वाले किस जनजाति द्वारा बागनाथ नामक देवता की पूजा की जाती है? तो राजी जनजाति आपका सही आंसर है। राजी जनजाति द्वारा बागनाथ नामक देवता की पूजा की जाती है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य का कौन सा नगर सबसे ऊंचाई पर बसा हुआ है? तो मसूरी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो वो है नौकुचियाताल झील। उत्तराखंड की जो सबसे गहरी झील है वो है नौकुचियाताल झील। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा स्थापित फाउंड्री फोर्ज संस्थान राज्य के किस जिले में स्थित है? तो वो है आपका हरिद्वार में। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य का कौन सा जिला सबसे उत्तर में स्थित है? तो उत्तरकाशी आपका सही आंसर है।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य का कौन सा नगर संत नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? तो ऋषिकेश आपका सही आंसर है। विश्व प्रसिद्ध कुंभ मेला उत्तराखंड राज्य के किस नगर में लगता है? तो वो लगता है आपका हरिद्वार में। नेक्स्ट है, भगवान शिव जी के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग उत्तराखंड राज्य के किस स्थान पर स्थापित है? तो केदारनाथ में आपका इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में प्रसिद्ध शैल गुफा चित्र स्थल यानी लाखों उडियार राज्य के किस जिले में स्थित है? तो अल्मोड़ा जिले में है आपका लाखों उडियार या लाखों केव्स, मैंने आपको पहले ही बता रखा था। अगला है, उत्तराखंड में स्थित प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविषाण की पहचान किस स्थान पर की गई है? तो काशीपुर में आपका सही आंसर है। तो लास्ट सेकंड क्वेश्चन है, पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड राज्य की लंबाई कितनी है? तो वो है 358 किलोमीटर। नेक्स्ट है, उत्तर से दक्षिण तक उत्तराखंड राज्य की चौड़ाई कितनी है? तो 320 किलोमीटर आपका सही आंसर है। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। और आज का जो हमने कवर किया था, आज हमने 20 MCQs cover किए थे। इससे पहले हमने भारत में वर्तमान में कौन क्या है उसमें हमने 39 MCQs cover किए थे। और उससे पहले भी हमने उत्तराखंड सीरीज़ के 2 पार्ट कवर कर लिए थे जो कि वन लाइनर थे। और इसे मिलाकर हमारे पास लगभग 100 MCQs यानी वन लाइनर हमने उत्तराखंड से रिलेटेड कंप्लीट कर दिए। तो अब वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.